दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि RRB JE और वेटिंग कैंडिडेट के जितने भी ये वेटिंग में है और इनका जो आपका डिमांड जीरो भेज दिया गया है कई जोन से, तो उसको लेकर स्टूडेंट के द्वारा प्रोटेस्ट किए जा रहे हैं। तो यहाँ पर आज के आर्टिकल में इनके रिगार्डिंग क्या अपडेट आया है इसको देखने वाले हैं। और यहाँ पर कुछ वहाँ के जो आपके कर्मचारी हैं, जैसे कि कुछ अधिकारी लोग हैं, वरिष्ठ अधिकारी, उनका कहना है कि इसमें जो पूर्व में जो डिमांड भेजा गया था तो वो है सो सही से नहीं भेजा गया था, तो उसके अभाव में भी यहाँ पर ये सही से यहाँ पर ये वेटिंग में रह जा रहे हैं या फिर इस तरह का जीरो डिमांड भेज दिया गया। जैसा कि आप लोगों को पता है कि नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे की तरफ से जीरो डिमांड छात्रों का भेज दिया गया था, जो आपका रेलवे के द्वारा सभी जोन से डिमांड मांगे गए थे। उनतीस जून को जब मीटिंग हुआ था उस स्टैंडिंग कमेटी का, उसके बाद जो आपको बोला गया था वहाँ पर भेजे गए थे, तो उसमें जीरो डिमांड कई छात्रों का आपका भेज दिया गया था। उसको लेकर यहाँ छात्रों का प्रदर्शन हो रहा था। तो ये देख सकते हैं कि छात्रों ने जाकर वहाँ प्रदर्शन किया है। और यहाँ पर आपका जो टोटल ये technician वाले छात्रों का है, टोटल डिमांड आपका पहले 1900 और बाद में अब भेजा गया था, तो टोटल मिलाकर आपका यहाँ पर छियासी सौ के प्लस स्टूडेंट का वहाँ पर डिमांड भेजा गया था। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं, और वहीं पर अगर हम बात करते हैं ये जूनियर इंजीनियर का, तो वहाँ पर अड़तीस सौ उनतीस आपका वहाँ पर डिमांड भेजा गया था। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे का जो आपका यहाँ पर भेजा गया है ये जीरो करके भेज दिया गया था। तो इसी को लेकर छात्रों ने ये बोला था, वहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे थे। तो इसको लेकर आज एक आर्टिकल आया है, तो यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट चीज़ उसमें देखने के लिए मिलेगा, तो ये हम देखने वाले हैं। यहाँ पर पहले हम ये चीज़ बात कर लेते हैं कि रेलवे का कहना है कि वहाँ अब कोई भी वैकेंसी वहाँ पर नहीं है, मतलब डिमांड क्लियर करने के लिए वहाँ जो जीरो आपका भेज दिया गया है, तो वो बोला गया है कि वहाँ और जो डिमांड, जैसे कि हम लोग का कहना है सभी स्टूडेंट का कि वहाँ पर माने कि ये तो पहले का आपका वैकेंसी फिल हुआ है, लेकिन इकतीस दिसंबर तक का जो यहाँ पर मांगा गया है तो इस पर तो ऑर्डर नहीं आया था, तो आप इस पर तो वैकेंसी रहना चाहिए, क्योंकि इसमें कुछ स्टूडेंट आपका रिटायर्ड हुए होंगे, जो मतलब कर्मचारी लोग हैं वो रिटायर हुए होंगे कुछ, तो यहाँ और वैकेंसी आपका यहाँ तक का तो फिल करने के लिए पहले से नहीं बोला गया था, तो इस पर भी वैकेंसी आपका एड ऑन होना चाहिए था। तो ये आपका जीरो डिमांड कैसे भेज दिया गया, तो इसको लेकर खुलासा हुआ है कि वहाँ पर जो आप जो सीट है वो आपका जो इनडायरेक्ट पोस्ट रिक्रूटमेंट होता है, जैसे कि जीडीसी जो डिपार्टमेंटल एग्जाम होता है उनके थ्रू वहाँ पर फिल किया जाएगा, उनको उनका ऐसा बयान है। तो इसको लेकर हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर क्या बोला गया आज के आर्टिकल में आपको देखने के लिए यहाँ पर मिलेगा। तो चलिए हम इसे देखते हैं कि क्या इसमें बोला गया है।
तो यहाँ पर पहले हम देख लेते हैं कि यहाँ पर आज के आर्टिकल में ये छपा है कि पद खाली फिर भी नियुक्तियाँ नहीं है। तो यहाँ पर देख सकते हैं देश भर में ये अड़तीस सौ उनतीस जूनियर इंजीनियर के पद खाली, लेकिन उत्तर पश्चिम रेलवे में एक भी पद खाली नहीं है। ऐसा जो जीरो डिमांड भेज दिया गया है उसके रिगार्डिंग ये बोला गया है। तो इसको देख लेते हैं। यहाँ पर आगे बोला गया है कि रेलवे बोर्ड का निर्देश, खाली पदों पर वेटिंग क्लियर कर नियुक्ति दे। ये जो आपको वहाँ पर डिमांड मांगा गया था तो बोला गया था कि सभी जोन अपना अपना डिमांड भेजिए ताकि उस पर जितने भी वेटिंग कैंडिडेट हैं उसको हंड्रेड परसेंट क्लियर कर दिया जाएगा। वैसा सिर्फ एलपी वाले कैंडिडेट को बोला गया था, technician और जी वाले का ऐसा कुछ नोटिस में मेंशन नहीं था कि हंड्रेड परसेंट क्लियर कर, मतलब वहाँ पर नोटिस में मेंशन नहीं करके दिया गया था। तो इसको लेकर भी स्टूडेंट में यहाँ पर आक्रोश था कि सभी का जिस तरह से एलपी का हंड्रेड परसेंट क्लियर किया जा रहा है तो आपका technician और जेई वाले का भी यहाँ पर क्लियर किया जाना चाहिए। तो ये भी एक मुद्दा था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्या बोला गया है। फिर यहाँ पर उत्तर पश्चिम रेलवे यानी कि नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे का यहाँ पर क्या कहना है, तो ये भी आप देख सकते हैं। ये इनके द्वारा बोला गया है कि हमारे यहाँ कोई पद खाली नहीं है। तो ऐसा अब इसमें क्या यहाँ पर खुलासा हुआ है तो ये देख लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आज के आर्टिकल में आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा, रेलवे ने वर्ष 2018 में अलग अलग भर्ती बोर्ड के माध्यम से technician के पदों पर भर्ती, इस तरह ये किस तरह से आपका वैकेंसी वगैरह निकाला गया था इसको लेकर थोड़ा सा पहले यहाँ पर बताया गया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आयोजित की थी आरआरबी ने अजमेर से 1900 पदों पर भर्ती निकाली थी। इसमें से तेरह सौ छिहत्तर सफल अभ्यर्थियों के पैनल जारी कर दिए गए थे, जिसके बाद इन सभी को विभिन्न मंडल एवं कारखानों में नियुक्ति दी गई थी। और यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि जो भी अब अगर लिया जाएगा स्टूडेंट का वेटिंग क्लियर किया जाएगा तो वो वर्कशॉप में दिया जाएगा, ऐसा भी कहना है। तो इन सभी को हम लोग आगे देखेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं कि लेकिन इनमें से कई अभ्यर्थियों ने technician पदों पर ज्वाइनिंग नहीं की थी, ऐसे में ये पद खाली रह गए थे। इस पॉइंट को आप लोग देख लीजिए। इसके बाद जिसके बाद हाल ही में रेलवे बोर्ड ने उत्तर पश्चिम रेलवे सहित अन्य सभी जोनल रेलवे को निर्देश दिया था कि जिन अभ्यर्थियों को वेटिंग में रखा गया उन्हें नियुक्ति दी जाए, लेकिन उत्तर पश्चिम रेलवे ने खाली पदों की संख्या जीरो बताई गई थी। मेन मुद्दा तो यही है कि ये जीरो कैसे हो गया, इस पर तो आपका मतलब इकतीस दिसंबर तक का जब वहाँ से ऑर्डर आया है तो ये जीरो कैसे हो गया, यानी कि आप अपने मन से उस पोस्ट को भर लिए हैं। तो इसका अब कहना है कि उसको जो भरा जाएगा वो डिपार्टमेंटल एग्जाम से भरा जाएगा। तो आगे हम लोग देखते हैं कि ये, ये किन्होंने बताया है, ये देखने के लिए मिलेगा। ऐसे में वो इन्हें नियुक्ति दे सकते हैं, जबकि रेलवे में ग्रुप सी और डी के करीब पंद्रह हज़ार पद खाली पड़े हैं। हालाँकि रेलवे की दलील है कि जो पद खाली हैं उन्हें पदोन्नति या विभागीय परीक्षा जो कि जीडीसी का होता है, यही यहाँ पर पेच है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उनका कहना है कि जो अब प्रमोशन के थ्रू जो वहाँ काम कर रहे हैं तो वहाँ के जो प्रमोशन होगा जो नीचे के कर्मचारी हैं प्रमोशन के थ्रू उनको फिल करना है, या फिर विभागीय परीक्षा जो होगा जो कि जीडीसी का होता है उसके द्वारा भरा जाना है। गौरतलब है कि उत्तर पश्चिमी रेलवे 524 अभ्यर्थियों की वेटिंग में रखा गया था उत्तर पश्चिम रेलवे में। तो इसको लेकर यहाँ पर आप लोगों ने देख लिया कि अब उनका बोलना है कि डिपार्टमेंटल जो एग्जाम होगा या प्रमोशन होगा उनके द्वारा होगा। आगे इसमें बोला गया है कि वर्कशॉप में दी जा सकती है नियुक्ति, ऐसा उनका कहना है। तो यहाँ पर हम लोग पहले देखते हैं कि इसमें बोला गया है क्या। यहाँ पर देख सकते हैं कि अड़तीस सौ उनतीस जेई और छियासी सौ technician के पद खाली हैं। ये जो आपको डिमांड गया था उसका ये यहाँ पर बोला गया है कि सभी रेलवे जोन ने जो भेजा है उसका, लेकिन यहाँ पर उत्तर पश्चिम रेलवे में एक भी पद खाली नहीं, जो कि आपको जीरो करके भेजा गया था, इसको बोला गया। यहाँ पर आगे देख सकते हैं कि यहीं पर आप देखिए एक अधिकारी ने यहाँ पर खुलासा किया है, क्या क्या है इसको देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर उत्तर पश्चिम रेलवे ने technician पद खाली नहीं होने के हवाला देते हुए रेलवे भर्ती बोर्ड यानी कि rrb अजमेर का रिप्लेसमेंट पैनल के लिए कोई डिमांड नहीं भेजा, जबकि अन्य जोनल रेलवे से संबंधित rrb को अन मतलब अन्य जोनल रेलवे जो हैं वो rrb को जूनियर इंजीनियर का इतना डिमांड यानी कि अड़तीस सौ उनतीस और technician का छियासी सौ खाली पदों की सूची भेजी थी, भेजी है। लेकिन एक वरिष्ठ अधिकारी, यहाँ पर आप लोग देखिएगा, एक वरिष्ठ अधिकारी ने नाम प्रकाशित नहीं करने की शर्त पर बताया कि पूर्व में मांग पत्र नहीं भेजा गया था। यहाँ पर क्या बोला गया है इसको देखिएगा। एक जो अधिकारी हैं, वरिष्ठ अधिकारी, उन्होंने गोपनीय रूप से बोला है कि पूर्व में मांग पत्र सही से नहीं भेजा गया था, सही नहीं भेजा गया था, इनका ऐसा कहना है, जिसके चलते समस्या आई है। जो technician उत्तर पश्चिमी रेलवे में भर्ती हुए हैं उन्हें सीधी भर्ती के खाली पदों के अभाव में ट्रेनिंग के बाद भी लंबे समय बाद मतलब वहाँ पर दिया गया था। जो बोला गया है ट्रेनिंग के बाद भी नियुक्ति लंबे समय बाद दिया गया था, मतलब उनका ट्रेनिंग करवा लिया गया था लेकिन उनको ज्वाइनिंग नहीं दिया गया था, उनको काफ़ी विलम्ब किया गया था, क्योंकि यहाँ अधिकांश पद लेवल वन के हैं जिन्हें पदोन्नति कोटा या जीडीसी से भरा जा सकता है। ऐसे में सीधी भर्ती के कर्मचारियों को इन खाली पदों पर नियुक्ति नहीं दी जा सकती है। इसी वजह से रेलवे प्रशासन इनकी नियुक्ति नहीं दे रहा है, इनका ऐसा कहना है। अब यहाँ पर इनका कहना है कि वर्कशॉप में दी जा सकती है नियुक्ति, ऐसा क्यों कहना है इसको देख लेते हैं। रेलवे भर्ती बोर्ड के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि technician के पद के पद अजमेर, जोधपुर और बीकानेर कारखानों जैसे वर्कशॉप जो है खाली पड़े हैं। ऐसे में इन उम्मीदवारों को जो वेटिंग कैंडिडेट हैं उनको बोला जा रहा है कि वर्कशॉप में सीधी भर्ती के खाली पद पड़े हैं पर नियुक्ति नहीं दी जा सकती है। यहाँ पर आगे बोला गया है कि गौरतलब है कि rrb अजमेर ने जूनियर इंजीनियर के, जो अजमेर का यहाँ पर बोला जा रहा है कि जूनियर इंजीनियर के 825 पदों पर भर्ती जारी की थी, जिसमें से NWR यानी कि नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे ने 727 और WCR यानी कि वेस्ट सेंट्रल रेलवे ने अंठानवे पद थे, उसमें उतना पर वैकेंसी निकाला था। इस भर्ती प्रक्रिया में CBT one two के बाद इतना स्टूडेंट यानी कि बारह सौ बहत्तर अभ्यर्थियों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल के लिए बुलाया गया था, जिसमें से 818 अभ्यर्थियों को मेन पैनल और 412 स्टैंड बाय लिस्ट में रखा गया था। इनमें से डब्ल्यू सी आर ने 720 अभ्यर्थियों को ही नियुक्त किया, सात अन्य जो अभ्यर्थी थे वो अभी भी नियुक्ति नहीं दी गई है। यानी कि ये जो देख रहे हैं कि यहाँ पर जो डब्ल्यू सी आर में 727 यहाँ पर आपका था डब्ल्यू सी आर का, तो इसमें से सिर्फ 720 स्टूडेंट का यहाँ पर नियुक्ति दिया गया है। सात स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका अभी भी नियुक्ति नहीं हुआ है, ऐसा यहाँ पर कहना है। आगे इसमें बोला गया है कि उधर 29 जून 2022 को रेलवे स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग हुई थी, जिसमें जूनियर इंजीनियर और technician की वेटिंग लिस्ट को पूरी तरह से क्लियर करने के आदेश दिए गए थे। वहाँ पर डिमांड मांगा गया था कि उन लोगों का जो वेटिंग कैंडिडेट हैं उनको वहाँ पर नियुक्ति दिया जाए, जितने भी आपका डिमांड है, जितने भी मतलब 31 दिसंबर 2022 तक का जितने भी पोस्ट हैं उस पर उनका नियुक्ति दी जाए। ऐसा नहीं बोला गया था कि आप उसमें से जितना सीट आता है उसमें से मानिए कि स्टूडेंट जैसे जेई वाले स्टूडेंट हैं तो उनका तो लगभग जो क्लियर होगा वो आपका पचपन सौ के एग्जैक्ट डाटा पता नहीं है, वो तो आपका जो डिमांड होगा वो मतलब वेटिंग होगा टोटल काउंट करने के बाद उतने पोस्ट पर अगर निकाल देते कि हाँ इतना वेटिंग है, इतने पर हम सभी जगह से निकाल रहे हैं, तो वो उनका हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाता है। लेकिन यहाँ पर कहा जा रहा है कि आपका पचपन सौ के करीब स्टूडेंट ऐसे हैं कि वेटिंग में है, लेकिन आपका जो यहाँ पर डिमांड भेजा गया है अड़तीस सौ उनतीस ही भेजा गया है, तो इसमें तो क्लियर होना लाजमी नहीं है, नहीं हो सकता है। और इधर आपका technician वाले छात्रों का भी आपका इधर जीरो भेज दिया गया है जोन से, तो वो भी यहाँ पर है। यहाँ पर बोला गया है कि वर्तमान में उत्तर पश्चिम रेलवे में सीधी भर्ती कोटे के कोई खाली पद नहीं है, मतलब कि डायरेक्ट जो आपका क्लियर नहीं किया जा सकता है ऐसा बोलना है। वहीं यह अभ्यर्थी या वह अभ्यर्थी हैं जिनका मेरिट लिस्ट में नाम नहीं है, rrb द्वारा वेटिंग वाले छात्रों को नियुक्ति दिए जाने के जाने का कोई प्रावधान नहीं है, ये ऐसा बोला है सीपीओ के द्वारा, सीपीओ उत्तर पश्चिम। देखिए इनको फिर से ये देखिए इनके द्वारा क्या बोला गया है, कैप्टन शशि किरण सीपीओ हैं जो कि उत्तर पश्चिम यानी कि नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे के हैं, इनके द्वारा क्या बोला गया है देख लीजिए फिर से। वर्तमान में उत्तर पश्चिमी रेलवे में सीधी भर्ती कोटे का कोई पद खाली नहीं है। वही वहीं यह वह अभ्यर्थी हैं जिनका मेरिट लिस्ट में नाम नहीं है। rrb द्वारा वेटिंग वाले अभ्यर्थियों को नियुक्ति देने जाने का कोई प्रावधान नहीं है। मतलब जो बोला जाता है कि हंड्रेड परसेंट जो वेटिंग है, यहाँ पर वेटिंग को क्लियर करना है हंड्रेड परसेंट, वैसा इनके द्वारा कहा कि ऐसा कोई प्रावधान नहीं है कि वेटिंग को हम हंड्रेड परसेंट क्लियर कर लें। और यहाँ पर सीधी भर्ती से यहाँ पर अभी पद खाली नहीं है, कोई भी पद जैसे रिप्लेसमेंट पैनल आता है या फिर वैसा कोई पद है उस नहीं खाली है, ये जो है पद अभी वो प्रमोशन से होगा या फिर आपका ये जीडीसी का जो आपका एग्ज़ाम होता है जीडीसी, तो उसके थ्रू यहाँ पर इनका लेने का बात कहा गया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इनके रिगार्डिंग आज का आर्टिकल यही था। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये स्टूडेंट के द्वारा प्रोटेस्ट किया जा रहा है, सभी स्टूडेंट हैं।
ये स्टूडेंट का प्रदर्शन है जो कि आपको विभिन्न विभिन्न जगह से आए हुए हैं, जो भी आपका नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे में यहाँ पर पोस्टेड प्रोटेस्ट किए थे, आपका technician और JE कैंडिडेट हैं सभी यहाँ पर उनका आपका जो जीरो डिमांड भेज दिया गया है। और यहाँ पर ये भी बात है कि जिनका अगर वेटिंग आ भी गया है तो यहाँ पर काफ़ी टाइम लगाया जा रहा है उनके द्वारा, तो ये भी आपका मुद्दा है कि वेटिंग जो क्लियर करने में जो पैनल आ भी गया है तो उनका Division Allotment काफ़ी टाइम बाद हो रहा है और फिर उनको जो आपका ऑफर लेटर है काफ़ी टाइम टाइम बाद भेजा जा रहा है। और कई सारे rrb हैं जिनके द्वारा पैनल तो आ गया है लेकिन अभी तक उनका ना कोई खोज खबर नहीं है कि कब Division Allotment होगा, कब उनका ऑफर लेटर भेजा जाएगा। ऑलरेडी यहाँ पर तीन साल से ज़्यादा का वक्त बीत गया है, फिर भी इसके बाद भी अभी और वक्त यहाँ पर लिया जा रहा है, तो ये भी एक प्रॉब्लम है।